अब यहाँ पर हम एक नए कंसेप्ट के साथ आ रहे हैं। बच्चों आप लोगों को अगर याद हो तो हम लोग क्या कर रहे थे, मैंने आपको एक हेडिंग का नाम डलवाया था applications of resonance, hyper conjugation और इंडक्टिव। हम तीनों को मर्ज कर कर हम यहाँ पर एप्लीकेशंस कर रहे थे, जहाँ पर हमने aromaticity, resonance, hyper conjugation, inductive सबको फॉलो करते हुए क्वेश्चंस सॉल्व करें, जहाँ पर हमने सी प्लस की स्टेबिलिटी को डिस्कस करा, जहाँ पर हमने माइनस की स्टेबिलिटी को डिस्कस करा, हमने फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी को डिस्कस करा। ये तीन अगर आपको क्लियर हो गए होंगे, अगर ये तीन आपको बड़े इजीली क्लियर हो गए होंगे तो आप विश्वास मानिए मेरी इस बात का, इसके बाद में हमारे एप्लीकेशंस आएँगे एसिडिटी, उसके बाद में हमारे एप्लीकेशंस आएँगे बेसिसिटी, वो आपको बड़े इजीली क्लियर हो जाएँगे क्योंकि उनमें वही कंसेप्ट लगेंगे जो कंसेप्ट हमने स्टेबिलिटी के अंदर कंसीडर करा है। लेकिन मैं एक नया कंसेप्ट आज आपके सामने लेकर आ रहा हूं, which is also part of the applications that is known as the order of bond length. बच्चों हमें बॉन्ड लेंथ के बारे में डिस्कशन करना है। जैसे मैं आपको एक छोटा सा एक एग्जांपल देता हूं। आज अगर हम यहां पर एक एग्जांपल से अगर चलते हैं तो I hope शायद आप चीजों को समझ पाओ और फिर मैं मेरी बात को आपके सामने यहां पर जस्टिफाई करूंगा। अगर मैं यहां पर इन क्वेश्चंस को अगर डिस्कस करता हूं तो मेरा क्वेश्चन क्या है? सबसे पहले I just want to show the question. मेरा क्वेश्चन है, मुझे बॉन्ड लेंथ को कंपेयर करना है किसके बीच में? बिटवीन सी सी एल। मुझे सी सी एल के बीच की बॉन्ड लेंथ को कंपैरिजन करना है। आज अगर मुझे सी सी एल की बॉन्ड लेंथ को अगर कंपेयर करना है, जैसे इस कार्बन और क्लोरीन के बीच की बॉन्ड लेंथ को मैंने ए से इंडिकेट कर दिया, इस कार्बन और क्लोरीन की बॉन्ड लेंथ को मैंने बी से इंडिकेट कर दिया, तो मुझे बताना है ए और बी में ज्यादा कौन होगा। इस क्वेश्चन को जानने से पहले, इसका आंसर निकालने से पहले आपको कम से कम इतना नॉलेज होना चाहिए। मैं कार्बन कार्बन की बात करता हूं। कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की जो बॉन्ड लेंथ का वैल्यू होता है बच्चों, वो होता है 1.54 एंगस्ट्रॉम। डबल बॉन्ड की जो बॉन्ड लेंथ का वैल्यू होता है बच्चों, वो होता है 1.34 एंगस्ट्रॉम। और कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन की बॉन्ड लेंथ का जो वैल्यू होता है वो होता है 1.20 एंगस्ट्रॉम। एटलीस्ट आपको ये डेटा पता होना चाहिए।
ये डेटा मैं आपको क्यों बता रहा हूं, ये डेटा मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि बच्चों सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा होती है, डबल की बॉन्ड लेंथ कम होती है और ट्रिपल की बॉन्ड लेंथ सबसे कम होती है। चाहे अपन कार्बन कार्बन की बात नहीं करें, अगर हम कार्बन ऑक्सीजन की बात करें, सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी, डबल की थोड़ी सी कम होगी, ट्रिपल बॉन्ड की और कम होगी। अब आपने चूंकि हाइपर कॉन्जुगेशन पढ़ लिया, आपने चूंकि रेजोनेंस पढ़ लिया, आप इंडक्टिव इफेक्ट को भी जानते हैं, तो हमें यहां पर यह देखना है कि आज अगर मेरा कोई मॉलिक्यूल अगर रेजोनेंस को शो कर रहा है तो रेजोनेंस को शो कर रहा है तो उसके बॉन्ड लेंथ पर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। इसके अंदर कोई थ्योरी नहीं है, इसके अंदर केवल क्वेश्चंस हैं। आपको क्वेश्चंस पर थ्योरी को इंप्लीमेंट करना है। अब इसके अंदर कोई ऐसी एज सच कोई स्पेसिफिक थ्योरी नहीं आती कि भाई प्लस एम वाले लेंथ को बढ़ाएंगे, माइनस वाले घटाएंगे, ना। आपको तो ये देखना है क्या मेरा मॉलिक्यूल रेजोनेंस कर रहा है, क्या क्या मेरा मॉलिक्यूल हाइपर कॉन्जुगेशन कर रहा है क्या। अगर मेरा मॉलिक्यूल रेजोनेंस कर रहा है, अगर मेरा मॉलिक्यूल हाइपर कॉन्जुगेशन कर रहा है, तो these resonance और these hyper conjugation ये मेरे उस बॉन्ड पर क्या इंपैक्ट क्रिएट कर रहे हैं, ये मेरे उस बॉन्ड पर क्या इंपैक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, हमें इन चीजों को समझना है। जैसे मैं आपको एक बार ये एग्जाम्पल समझाता हूं, अगर हम इस एग्जाम्पल को अगर समझेंगे तो होपफुली शायद चीजें आपको क्लियर हो जाए। मैं अगर इस वाले एग्जाम्पल की बात करता हूं, देखो इस वाले कंपाउंड में कोई भी रेजोनेंस नहीं होगा। अगर रेजोनेंस नहीं होगा तो यहां पर क्या होगा, यहां पर always single bond between carbon and chlorine. यहां पर क्या होगा, कार्बन और क्लोरीन के बीच में हमेशा सिंगल बॉन्ड ही रहेगा। अगर मैं अगले वाले की बात करूं तो ये वाला मेरा मॉलिक्यूल रेजोनेंस शो कर रहा है। तो आज अगर इस वाले मॉलिक्यूल ने अगर रेजोनेंस को शो करा तो आपको ये समझना बड़ा जरूरी है, आपको ये जानना बड़ा जरूरी है कि उस रेजोनेंस से हमारे कार्बन और क्लोरीन के बीच के बॉन्ड पर क्या इंपैक्ट पड़ा। आज अगर आपने यहां पर रेजोनेंस अगर करा तो जैसे अगर आप इस वाले मॉलिक्यूल में अगर रेजोनेंस अगर करोगे तो what the point I just want to show here कि तुमने जैसे ही यहां पर रेजोनेंस अगर करा तो उस रेजोनेंस से आपके कार्बन और क्लोरीन वाले बॉन्ड पर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। तो आज आप देखो कि जैसे ही आपने रेजोनेंस को अगर करा तो उस रेजोनेंस से हमारा जो कार्बन और क्लोरीन का बीच का जो बॉन्ड है यहां पर डबल बॉन्ड क्रिएट हो गया।
तो मैं यहां पर क्या लिखने वाला हूं, मैं यहां पर लिखूंगा due to resonance double bond character will come. यहां पर क्या होंगे, यहां पर double bond character will come between carbon and chlorine. ये मैंने क्या बोला, it will not show resonance, it will always single bond. Since my molecule is showing the resonance, so double bond character will come between the carbon or chlorine, और as the double bond character will come between the carbon or chlorine, ऐसे केस में क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, आज डबल बॉन्ड आते ही लेंथ डाउन हो जाएगा, लेंथ की वैल्यू कम हो जाएगी, बॉन्ड लेंथ डाउन हो जाएगा। तो ऐसे परिस्थिति में जैसे डबल बॉन्ड कैरेक्टर आएंगे तो यहां पर बॉन्ड लेंथ जो होगा that will be the decreases, और as the bond length decreases, so what it mean, if you want to find out the relation between the A and B, so the relation will be the bond length of A is higher than B. A की जो बॉन्ड लेंथ होगा वो बी के कंपैरिजन में ज्यादा होगा। एक वर्ड और आता है यहां पर, that is known as the bond strength. आज अगर हम बॉन्ड स्ट्रेंथ की अगर बात करें बच्चों, देखो अगर लेंथ जितना ज्यादा होगा उतना कम अट्रैक्शन होगा, और अट्रैक्शन जितना कम होगा उतना इजीली हमारा बॉन्ड आप ब्रेक कर सकते हो, तो उसका बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या हो गया, कम हो गया। यानी कि एक चीज को आपको याद रखना है कि जो बॉन्ड लेंथ जो होता है ना, it is inversely proportional to the bond strength. ये जो बॉन्ड लेंथ होगा ये बॉन्ड स्ट्रेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो आज यहां पर अगर मुझे इस चीज का अगर अंदाजा लग गया कि ए का बॉन्ड लेंथ अगर बी से ज्यादा है, तो ऐसे केस में अगर बॉन्ड लेंथ की अगर हम बात करेंगे तो उस वाले केस में मैं क्या कहना चाह रहा हूं, अगर बॉन्ड लेंथ को अगर आप कंपेयर अगर करेंगे और ए का बॉन्ड लेंथ अगर बी से ज्यादा है, इसका मतलब बॉन्ड स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या हो जाएगा। आज अगर आप बॉन्ड स्ट्रेंथ की अगर बात करोगे तो bond strength will be the opposite, तो बॉन्ड स्ट्रेंथ बी का ज्यादा हो जाएगा और ए का कम हो जाएगा। तो मैंने आपसे ये कहा कि याद अगर हमने यहां पर बॉन्ड लेंथ और बॉन्ड स्ट्रेंथ, लेंथ जितनी ज्यादा होती है ना बॉन्ड स्ट्रेंथ उतनी कम होती है, क्योंकि लेंथ अगर ज्यादा इसका मतलब अट्रैक्शन बहुत कम है, अट्रैक्शन अगर कम है तो इजीली बॉन्ड ब्रेक होगा, और इजीली बॉन्ड अगर ब्रेक हो जाएगा तो सीधी सी बात है बॉन्ड इजीली ब्रेक हो रहा है मतलब बॉन्ड स्ट्रेंथ कम है। तो मैंने आपसे ये चीज कहा कि बॉन्ड लेंथ और बॉन्ड स्ट्रेंथ जो होते हैं they will be the inversely proportional, और हमने आंसर को इस प्रकार से निकालना है। मतलब आपको ये ऐसा स्टेटमेंट नहीं बना सकते कि रेजोनेंस हमेशा बॉन्ड लेंथ को डिक्रीज ही करेगा, ऐसा नहीं है।
Depend on the situation, in some questions resonance can increase the bond length also. तो आपको तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाकर देखना है और फिर देखना है कि इंपैक्ट क्या पड़ रहा है। यहाँ डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहे हैं तो वो कैरेक्टर यहाँ पर लेंथ को डाउन कर देंगे। एक एक अपन यहाँ पर एक क्वेश्चन को समझते हैं। ये मेरे सामने यहाँ पर एक क्वेश्चन आ रहा है, एक बार आप इसको समझना, मैं यहाँ पर आपको एक चीज बताता हूं। The CO bond length in the following three compound is, मुझे क्या करना है, मेरे को इस सीओ के बीच की बॉन्ड लेंथ को फाइंड आउट करना है, मेरे को इस सीओ के बीच की बॉन्ड लेंथ को फाइंड आउट करना है और मुझे इस सीओ के बीच की बॉन्ड लेंथ को फाइंड आउट करना है। और मुझे यहां पर क्या देखना है कि कौन सा बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगा और कौन सा बॉन्ड लेंथ कम होगा। हमारे सामने क्वेश्चन है, मैंने आपसे बोला ना इस टॉपिक में एज सच कोई हमारे सामने कोई थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन नहीं होगा। मैंने, मुझे ये देखना है क्या मेरा मॉलिक्यूल रेजोनेंस करेगा, करेगा तो क्या इंपैक्ट पड़ेगा, नहीं करेगा तो कोई बात नहीं, नहीं कर रहा तो रेजोनेंस नहीं कर रहा तो हाइपर कॉन्जुगेशन करेगा, हाइपर कॉन्जुगेशन करेगा तो क्या इंपैक्ट पड़ेगा, we have to see it. अब जैसे मैं आपको बताता हूं, यहां पर अगर हम इस पहले वाले को अगर देखें तो हमारे इस पहले वाले में कोई भी रेजोनेंस नहीं होगा, यहां पर भी कोई भी रेजोनेंस नहीं होगा। इसका मतलब क्या हुआ, आज अगर यहां पर रेजोनेंस नहीं हो रहा, so what is the meaning of this line? इस लाइन का मतलब ये हुआ कि यहां पर यह ऑलवेज सिंगल बॉन्ड, ये हमेशा सिंगल बॉन्ड में ही रहेगा। यहां पर क्या होगा, it will always lies in double bond, यह हमेशा डबल बॉन्ड की फॉर्म में ही रहेगा, यह पूरी लाइफ सिंगल रहेगा, ये पूरी लाइफ डबल बॉन्ड रहेगा। जबकि अगर हम यहां पर अगर देखते हैं तो इस जगह पर अगर आपने रेजोनेंस अगर करवाया तो रेजोनेंस ऐसा होगा, तो यहां पर ये क्या होगा, ये double is going to become the single. If double is going to become the single, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर पार्शियल डबल बॉन्ड के कैरेक्टर आ रहे हैं। भाई आज अगर हम पहले वाले को अगर देखें तो मेरे पहले वाले स्ट्रक्चर में क्या था, यहां पर अगर आप इस वाले स्ट्रक्चर को जो मैंने आपको इसके पहले समझाया था, इस वाले स्ट्रक्चर में यहाँ पर अगर हम देखें तो मैंने आपको क्या समझाया था, रेजोनेंस के कारण यहाँ पर एक्चुअली पार्शियल डबल बॉन्ड के कैरेक्टर आते हैं, कंप्लीट डबल बॉन्ड नहीं आते, क्योंकि आपने तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाया है ना। आप यहाँ पर जब हाइब्रिड बनाओगे तो यहाँ पर पार्शियल बॉन्ड आएगा। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, यहां पर अगर अपन देखें तो ये वाले में पार्शियल डबल बॉन्ड के कैरेक्टर आएंगे। पार्शियल डबल बॉन्ड का मतलब that is neither single nor double, it is between single to double. तो आज अगर आप इनको अगर आंसर को अगर देखोगे तो मैंने क्या बोला, ये तो पूरी लाइफ सिंगल रहेगा, सिंगल की बॉन्ड लेंथ तो मैक्सिमम होती है, पूरी लाइफ अगर सिंगल रहेगा तो इसका मतलब इसकी बॉन्ड लेंथ तो मैक्सिमम हो जाएगी। मैंने क्या कहा, यह पूरी लाइफ डबल रहेगा, डबल की बॉन्ड लेंथ मिनिमम होगी, तो इसकी बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, इसकी बॉन्ड लेंथ मिनिमम हो जाएगी। अगर हम लोग अगर इस वाले की बात करें तो यहां पर क्या होगा, यहां पार्शियल डबल होगा। पार्शियल डबल का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है between single bond and double bond, यह सिंगल और डबल के बीच का रहेगा। तो किसकी बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा, ए की, फिर किसकी थोड़ी सी कम, बी की, और सबसे कम किसकी होगी, सी वाले की, क्योंकि डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ सबसे कम होती है। तो हमारे पास क्वेश्चन क्या आया, CO bond length in the following three compounds. सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ वन वाले की, फिर सेकंड की थोड़ी सी कम और थर्ड की सबसे कम। So what will be the correct answer of the question? I hope my answer should be A. हमारा आंसर यहां पर ए होना चाहिए। मतलब बच्चों, what I just wanted to explain here, in these questions we have to see कि हमारा रेजोनेंस क्या इंपैक्ट क्रिएट कर रहा है, वो चीज हमें जानना थोड़ा सा जरूरी है। जैसे मैं एक चीज, एक क्वेश्चन आपको यहां पर और समझाता हूं, एक बार इस वाले क्वेश्चन को और देखिएगा, हम इस वाले क्वेश्चन को समझते हैं। हमारे पास में क्वेश्चन है which of following has longest CO bond, किसके अंदर सीओ बॉन्ड लॉन्गेस्ट है। पहले तो हम सीओ बॉन्ड की बात करते हैं कि हम बेसिकली किसकी बात करना चाह रहे हैं। ये मेरा सीओ बॉन्ड है, ये मेरा सीओ बॉन्ड है, ये मेरा सीओ बॉन्ड है और ये मेरा सीओ बॉन्ड है। आपसे कह रहा है लॉन्गेस्ट सीओ बॉन्ड किसमें होगा, किसमें सीओ बॉन्ड सबसे बड़ा होगा। अब आप देखना, आप देखो कहां पर कहीं रेजोनेंस हो रहा है क्या। जैसे अपन पहले की बात करते हैं, आज अगर आप देखोगे तो पहले वाले में रेजोनेंस हो रहा है। अच्छा, पहले वाले में अगर रेजोनेंस अगर हो रहा है तो यहां पर क्या होगा? यहां पर अगर अपन देखें तो पहले वाले में अगर रेजोनेंस हो रहा है तो डबल बॉन्ड किसमें कन्वर्ट हो रहा है रेजोनेंस के बाद? अगर आज आप देखोगे तो पहले वाले में जैसे ही रेजोनेंस अगर होगा तो रेजोनेंस के बाद में मेरा डबल बॉन्ड सिंगल में कन्वर्ट हो रहा है। मतलब मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं due to resonance carbon double bond oxygen, यहां पर अगर हम देखें is converting into what? Carbon double bond oxygen is converting into single bond. ये मेरे सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। अच्छा, यहां पर अगर अपन देखें तो ये इसके साथ रेजोनेंस करेगा, ये इसके साथ रेजोनेंस करेगा। आज अगर आप देखोगे तो देखो यहां तो एक ही बार रेजोनेंस हो रहा है, यहां पर ये इसके साथ रेजोनेंस करेगा, फिर ये इसके साथ रेजोनेंस करेगा, मतलब ज्यादा रेजोनेंस हो रहा है। अगर यहां पर अगर अपन देखें तो इधर यहां पर ज्यादा रेजोनेंस हो रहा है, therefore more single bond character. यहां पर क्या होंगे, जितना ज्यादा रेजोनेंस होगा उतने ही ज्यादा सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर आएंगे। भाई यहां तो एक बार ही रेजोनेंस हो रहा है, एक बार सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर आए, यहां पर दो दो बार ये इसके साथ करेगा वो उसके साथ करेगा, तो बार बार सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर आएंगे। अच्छा, ए और सी की अगर अपन बात करें तो ये दोनों हमारे सेम स्ट्रक्चर हैं। अगर आज आप देखोगे, केवल मैंने इसको ऐसे पलट कर लिख दिया तो वो तो अगर सेम है तो वहां तो आंसर हो नहीं सकता। यहां पर अगर अपन देखें तो यहां पर कोई भी रेजोनेंस नहीं होगा। अगर कोई भी अगर रेजोनेंस नहीं होगा तो ये वाला जो मेरा कंपाउंड होगा ये will be always double bond, और as it will always be double bond. तो अब आपसे क्या पूछ रहा है, किसके अंदर बॉन्ड लेंथ लॉन्गेस्ट है। आज अगर मैं ऑर्डर की अगर मैं बात करूं तो बच्चों सबसे ज्यादा आज अगर मैं OrderofBondLength अगर निकालूं तो बच्चों OrderofBondLength में जिसके अंदर जितने ज्यादा सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर आएंगे उसका बॉन्ड लेंथ उतना ज्यादा होगा। सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर बी वाले में आ रहे हैं सबसे ज्यादा। अगर बी वाले में सबसे ज्यादा आ रहे हैं मतलब बी की बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा होगी।
अच्छा, मैंने क्या बोला, वो तो पूरी लाइफ ही डबल का डबल ही रहेगा। अगर वो तो पूरे समय अगर डबल बॉन्ड का अगर डबल बॉन्ड ही रहेगा तो उसकी तो लेंथ सबसे मिनिमम होगी। अगर लेंथ अगर उसकी सबसे मिनिमम होगी तो मैंने क्या बोला, बी वाले की बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा होगी, ए और सी वाले की बराबर होगी। तो ए वाले की और सी वाले की बराबर होगी और डी वाले की बॉन्ड लेंथ जो होगी वो सबसे कम होगी। तो अगर लॉन्गेस्ट बॉन्ड लेंथ की अगर बात करोगे तो लॉन्गेस्ट बॉन्ड लेंथ किसमें आएगी, इस वाले कंपाउंड में बॉन्ड लेंथ जो होगी that will be the longest, यहां पर लॉन्गेस्ट बॉन्ड लेंथ कंसीडर होगी। तो आज आप देखो ना, इसके पहले वाले कंपाउंड में रेजोनेंस लेंथ को कम कर रहा था, आज हम देखें तो मेरा रेजोनेंस के कारण ये डबल सिंगल बॉन्ड बन रहा है, तो यहां पर रेजोनेंस लेंथ को बढ़ा रहा है। तो आप ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं दे सकते कि resonance will resonance will increase the bond length और it will decrease the bond length. No, resonance is the such type of phenomena which can increase the bond length as well as decrease the bond length, but we have to see the concept कि वो बेसिकली वहां पर हो क्या रहा है, उसके भी आप पर हमें कमेंट करना पड़ेगा। आज अगर हम यहां पर एक सवाल और देखें, see this question, this is again very good question. अगर हम इस क्वेश्चन को अगर देखें, हमें दे रखा है among these compounds the correct order of C N bond length. हमें बच्चों सी एन बॉन्ड लेंथ को कंपेयर करना है। ये सी एन बॉन्ड लेंथ होता है, सी एन बॉन्ड लेंथ कौन होता है, ये सी एन बॉन्ड लेंथ होता है। ये वाला मेरा सी एन बॉन्ड लेंथ है और ये वाला मेरा सी एन बॉन्ड लेंथ है। ये डबल बॉन्ड एक्चुअली यहां पर अगर हम देखें तो it is actually a double bond. मैं एक बार यहां पर आपको डबल बॉन्ड ड्रॉ कर देता हूं, ये हमारा डबल बॉन्ड है। देखो अब आपको बॉन्ड लेंथ को कंपेयर करना है। अब आप मेरी बात को सुनना, आज सुनो, हमें सबसे पहले ये देखना है रेजोनेंस किस किस में होगा। <clears throat> क्या लास्ट वाले में रेजोनेंस होगा क्या? अगर हम इस वाले की बात करें, नो रेजोनेंस। अगर इसमें कोई रेजोनेंस नहीं होगा, so what will happen, will always be double bond. ये मेरा क्या रहेगा, ये मेरा पूरी जिंदगी भर डबल बॉन्ड ही रहेगा, will always be double bond. ये हमेशा डबल बॉन्ड का डबल बॉन्ड ही रहेगा। क्या ये रेजोनेंस करेगा? Again no resonance. अगर इसमें रेजोनेंस अगर नहीं होगा तो what will happen, will always be single bond. ये वाला जो मेरा कंपाउंड है, ये वाला कंपाउंड मेरा क्या रहेगा, सिंगल बॉन्ड ही रहेगा।
यहां पर अगर हम देखें क्या ये रेजोनेंस करेगा? हाँ, इसमें रेजोनेंस होगा। क्या ये रेजोनेंस करेगा? हाँ, रेजोनेंस होगा। तो बच्चों आज आप देखो रेजोनेंस के कारण ये तो पूरी जिंदगी भर डबल रहेगा, ये पूरी जिंदगी भर सिंगल रहेगा। इसने रेजोनेंस करा तो थोड़े बहुत डबल बॉन्ड के कैरेक्टर आएंगे, ऐसा नहीं हमेशा के लिए पूरा का पूरा डबल हो जाएगा। ऐसे केस में आज अगर हम देखें तो it will be always be double bond, it will always be single bond. और जैसे अगर आपने रेजोनेंस अगर करा तो यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा due to resonance what will happen, partially double bond character will come. तो ऐसे केस में यहां पर अगर हम देखें कि रेजोनेंस के कारण आज अगर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर अगर आएंगे तो मैं आपसे क्या कहना चाहता हूं, अब आप सुनना, लेंथ को सोचो, सेम फिनोमिना यहां पर भी होगा, due to resonance partial double bond character will come. तो कंक्लूजन क्या निकला, ये तो पूरी, अ, समय सिंगल का सिंगल ही रहेगा। मुझे पता है सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ मैक्सिमम होती है, इसका मतलब इसकी तो बॉन्ड लेंथ मैक्सिमम होगी। आज अगर उसकी बॉन्ड लेंथ अगर मैक्सिमम होगी तो देखो मुझे ये तो पता लग गया कि यहां पर मैक्सिमम बॉन्ड लेंथ होगी। मुझे ये भी पता लग गया यहां पर मिनिमम बॉन्ड लेंथ होगी, मतलब आज इस वाले की बॉन्ड लेंथ थर्ड वाले की सबसे ज्यादा होगी और फोर्थ वाले की सबसे कम होगी। तो सी the structure, third सबसे आगे आना चाहिए और फोर्थ सबसे पीछे आना चाहिए, यानी मेरा सी ऑप्शन भी करेक्ट हो सकता है और मेरा बी ऑप्शन भी करेक्ट हो सकता है। थर्ड सबसे आगे और फोर्थ सबसे पीछे अगर होगा तो मेरा एफ ए वाला बिल्कुल आंसर नहीं हो सकता और मेरा डी वाला भी आंसर नहीं हो सकता। अब बात आती है your B and सी, इनमें से कोई एक हमारा आंसर होगा, तो अब अपन को इन दोनों में कंपेयर करना है। अब आप मेरी बात को सुनना, सी एच ओ इलेक्ट्रॉनों को विड्रॉ करता है, अगर सी एच ओ इलेक्ट्रॉनों को अगर विड्रॉ करता है तो ये इलेक्ट्रॉनों को अट्रैक्ट करेगा। अगर ये इलेक्ट्रॉनों को अगर अट्रैक्ट अगर करेगा तो इलेक्ट्रॉनों को आज अगर मैं किसी को अगर मेरी तरफ अगर अट्रैक्ट करूंगा तो they will close to me. अगर वो मेरे क्लोज अगर होंगे ना तो लेंथ will be decreases. ये और ये दोनों सेम है, लेकिन यहां पर सी एच ओ कनेक्टेड है। सी एच ओ का काम क्या होता है, C H O is the electron withdrawing group. आज अगर हम देखें तो ये जो मेरा सी एच ओ है, ये C H O electron withdrawing group है। अगर ये C H O electron withdrawing group है तो ये इलेक्ट्रॉनों को विड्रॉ करेगा। As it will withdraw the electron, in that condition what will happen, अगर मैं इलेक्ट्रॉनों को विड्रॉ कर रहा हूं, अगर मैं इलेक्ट्रॉनों को अट्रैक्ट कर रहा हूं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का मतलब इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप है। अगर ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप है, तो इलेक्ट्रॉनों को जैसे अट्रैक्ट करेगा तो लेंथ श्रिंक होगी, लेंथ डिक्रीज होगा। तो किसका लेंथ ज्यादा रहेगा मुझे ये पता लग गया, थर्ड मेरा सबसे आगे आएगा। अगर हम यहां पर ऑर्डर देखें तो मुझे पता लग गया थर्ड will come first और फोर्थ मेरा सबसे लास्ट में आएगा। तो आज अगर हम देखें थर्ड अगर मेरा सबसे आगे और फोर्थ अगर मेरा सबसे पीछे अगर आएगा, तो ऐसे केस में यहां पर अगर आप आंसर को अगर जस्टिफाई करोगे तो आपका आंसर कैसे कंसीडर होगा। यहां पर हमको देखना है थर्ड will come first और fourth will be in last. अब बात आती है फर्स्ट और सेकंड, मैंने क्या बोला, अट्रैक्शन ज्यादा यहां पर है, ये इलेक्ट्रॉनों को अट्रैक्ट करेगा, अट्रैक्ट करेगा तो लेंथ थोड़ा सा श्रिंक, श्रिंक होगा, लेंथ थोड़ा सा श्रिंक होगा तो सेकंड की लेंथ थोड़ी सी ज्यादा होगी, सेकंड के बाद फर्स्ट आएगा और फर्स्ट के बाद तुम्हारा फोर्थ आएगा। तो थर्ड, सेकंड, फर्स्ट और फोर्थ, तो हमारा जो आंसर आएगा वो सी वाला आएगा, हमारा आंसर बी वाला भी नहीं आएगा। तो if you want to find out what, if you want to find out the bond length, in that condition simply you have to see कि एरोमेटिसिटी है या नहीं है। अगर है तो उससे क्या इंपैक्ट पड़ रहे हैं, जो इंपैक्ट पड़ रहे हैं उसके हिसाब से आपको आंसर को जस्टिफाई करना है। हमारा आंसर इस प्रकार से आ जाएगा। अब जैसे एक बार इस वाले क्वेश्चन को देखिए, आज हमें यहां पर क्या कह रहा है, which of the following is the correct order of CC bond length। हमें सीसी के बीच की बॉन्ड लेंथ को कंपेयर करना है। आज अगर हमें सीसी के बीच की बॉन्ड लेंथ को अगर कंपेयर करना है तो how you will compare. अब पता है मैं यहां पर कुछ ऑप्शंस को तो देखते ही काट सकता हूं। कैसे? आज अगर आप देखोगे तो तुम्हारे पहले वाले कंपाउंड में रेजोनेंस होगा, और आप अगर देखोगे पहले वाले कंपाउंड में अगर रेजोनेंस अगर होगा तो रेजोनेंस कैसे होगा, ये बॉन्ड तुम्हारा इधर जाएगा और जैसे ये बॉन्ड तुम्हारा इधर जाएगा तो यहां पर क्या होगा, ये वाला ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉनों को डोनेट कर कर इधर शिफ्ट हो जाएगा। अगर आप देखोगे अगले वाले में भी रेजोनेंस होगा, अगर अगले वाले में भी अगर रेजोनेंस होगा so what impact will be there, इसके अंदर भी रेजोनेंस आपका इस प्रकार से होगा।
अगर आप देखोगे तीसरे वाले में तो तीसरे वाले में भी रेजोनेंस होगा, और जैसे ही तुम्हारे तीसरे वाले में रेजोनेंस होगा, कैसे रेजोनेंस होगा, इस प्रकार से रेजोनेंस होगा। और अगर हम देखें फोर्थ वाले में, तो यहाँ पर अगर आप इस चीज को अगर समझोगे तो इस वाले में किसी भी प्रकार का रेजोनेंस नहीं होगा। तो आज आप देखो पहले में भी रेजोनेंस हो रहा है, दूसरे में भी हो रहा है, तीसरे में भी हो रहा है, तो मेरे सीसी बॉन्ड पर क्या इंपैक्ट क्रिएट हो रहा है। मेरा शुरू में सीसी डबल था, जैसे इसने रेजोनेंस करा तो डबल क्या बन रहा है, सिंगल कन्वर्ट हो रहा है। जैसे इसने रेजोनेंस करा double is going to convert into the single, जैसे इसने रेजोनेंस करा तो double is going to become the single. और यहाँ पर ये रेजोनेंस कर ही नहीं रहा, तो रेजोनेंस अगर नहीं कर रहा तो ऐसे केस में क्या होगा, विल ऑलवेज डबल बॉन्ड, ये मेरा हमेशा डबल बॉन्ड रहेगा, हमेशा डबल बॉन्ड रहेगा। इसका मतलब इस वाले की जो बॉन्ड लेंथ जो होगी that will be the minimum, मतलब मिनिमम बॉन्ड लेंथ किसकी होना चाहिए, फोर्थ वाले की। अगर फोर्थ की मिनिमम बॉन्ड लेंथ अगर होना चाहिए तो मेरा बी वाला ऑप्शन तो अपने आप ही कट हो गया। अब बात आती है, हमारा आंसर या तो ए होगा या सी होगा या डी होगा। अब आप सुनना, इसने ओ सी एस थ्री ने और पुश करा, ये पुश कर रहा है क्या, किसको, बॉन्ड को, कि तू जा और रेजोनेंस कर। आज अगर मान लो मुझे कोई अपनी तरफ अगर अट्रैक्ट करता है और मुझे अगर कोई पीछे से पुश करता है कि तू जा रेजोनेंस कर, तो which is more favourable condition. मुझे अगर कोई पीछे से पुश करेगा तो I will be easily follow the resonance. O C S three यहां पर क्या कर रहा है, यहां पर अगर आप देखोगे तो your O C S three यहां पर रेजोनेंस कर रहा है और ये आगे की तरफ मूव कर रहा है। ऐसे केस में मैंने आपसे क्या बोला, मेरा आपसे ये कहना है कि इस वाले केस में आज हमारा ओ सी एस थ्री ने पुश करा कि तू जा रेजोनेंस कर, तो वो बड़ा इजीली रेजोनेंस करेगा। यहां पर कोई पुश करेगा नहीं, रेजोनेंस तो करेगा। अच्छा एक चीज देखना, अब मैं एक बार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाता हूं ताकि थोड़ा सा अपन उससे भी समझ पाएंगे। इधर आ जाएगा सी एस टू पॉजिटिव, इधर आ जाएगा सी एच, इधर आ जाएगा डबल बॉन्ड, ओ पर आ जाएगा नेगेटिव और इधर आ जाएगा ऐसा। अगर हम इस वाले की अगर बात करें, इस वाले में क्या होगा, इस वाले में होगा सी एस टू पर आ जाएगा माइनस, इधर आ जाएगा सी एच, इधर आ जाएगा डबल बॉन्ड और इधर आ जाएगा प्लस। अब आप देखो इसने रेजोनेंस करा तो ऑक्सीजन पर माइनस आ रहा है, इसने रेजोनेंस करा तो क्लोरीन पर प्लस आ रहा है। तो आज आप देखो एक रेजोनेंस कर रहा है तो oxygen is getting the negative, Another is showing the resonance, तो chlorine is getting the positive. तो ऐसे केस में एक ने रेजोनेंस करा तो ऑक्सीजन पर माइनस, दूसरे ने रेजोनेंस करा तो क्लोरीन पर प्लस। तो चलो बताओ who will show the good resonance? Of course second will show the good resonance rather than third. अगर सेकंड की रेजोनेंस करने की टेंडेंसी ज्यादा है, मतलब सेकंड के सिंगल बॉन्ड बनने की टेंडेंसी ज्यादा है, और सेकंड के सिंगल बॉन्ड बनने की टेंडेंसी अगर ज्यादा है तो सेकंड की लेंथ थोड़ी सी ज्यादा है, थर्ड की लेंथ थोड़ी सी कम होगी। और फर्स्ट वाले में तो क्या है, O C S three push कर रहा है कि जाओ रेजोनेंस करो, और रेजोनेंस के बाद में ऑक्सीजन पर माइनस चार्ज आ रहा है। तो या अगर हम यहां पर ऑर्डर को फाइंड आउट अगर करना चाहें तो मैं क्या कहना चाहता हूं, देखो आज यहां पर रेजोनेंस अगर हम देखेंगे, पहले में तो ये O C S three push कर रहा है C S double bond C H को कि गो एंड शो रेजोनेंस, और as it will show the resonance oxygen will get the negative and it is very good condition of the resonance. In second one no one is going to push, C S double bond C S two will show the resonance, as it will show the resonance so resonance condition is good. लेकिन तीसरे में जब रेजोनेंस करा तो it is not good resonance because after the resonance chlorine is getting the positive. While in the last case it will not showing the resonance will be always double bond, or as it will be always be double bond. We know very well it will be the having the least bond length. इसका bond length सबसे कम होगा, तो सबसे ज्यादा bond length किसका हुआ? सबसे ज्यादा bond length फर्स्ट का हुआ, फिर सेकंड का, फिर थर्ड का, देन फोर्थ का। हमारा जो करेक्ट आंसर आएगा that will be considered as A, B, C and D, और you can say 1 2 3 and 4। तो कुल मिलाकर हम यहाँ पर क्या कंसीडर करना चाहते हैं कि कोई भी मॉलिक्यूल अगर रेजोनेंस करता है, if any molecule will show the resonance, so what is the impact of the resonance जो हम यहाँ पर कंसीडर करेंगे, उससे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, हमें उन चीजों को समझना है और उसके बिहाफ पर हमें चीजों को कंक्लूड करना है। तो यहां पर ये रेजोनेंस था जिससे क्या बॉन्ड लेंथ पर इंपैक्ट पड़ा, that is all in front of you. आज अगर हम यहां पर अगले क्वेश्चन को अगर कंसीडर अगर करें तो यहां पर एक चीज, अब एक बार हम इन वाले क्वेश्चंस को थोड़ा सा समझते हैं। This is again very good questions. यहां पर रेजोनेंस नहीं होगा। First molecule, second molecule, third molecule and fourth molecule, no one will show resonance. यहां पर रेजोनेंस नहीं होगा। सो, अगर यहां पर रेजोनेंस नहीं होगा तो question is that then what will be here, यहां पर क्या होगा? मैं एक चीज आपको समझाता हूं यहां पर क्या होगा वो अपन देखते हैं। ये मुझे सी एस थ्री दे रखा है, इसमें अल्फा हाइड्रोजन तीन है। आज अगर इसमें अल्फा हाइड्रोजन अगर तीन है तो ये पता है क्या शो करेगा? ये हमारा शो करेगा हाइपर कॉन्जुगेशन। जरूरी नहीं है कि कोई मॉलिक्यूल रेजोनेंस ही शो करे, हाइपर कॉन्जुगेशन भी अगर कोई शो करेगा तो हम अपने आंसर को जस्टिफाई कर सकते हैं। अच्छा, अब मेरे से अगर किसी ने कहा कि भाई इस बॉन्ड लेंथ पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा अगर ये मॉलिक्यूल हाइपर कॉन्जुगेशन शो करता है, तो मेरे से किसी ने ये चीज पूछी, तो अब अपन देखते हैं क्या इंपैक्ट पड़ेगा। अगर तुमने हाइपर कॉन्जुगेशन अगर कराया तो what impact will be there. ये वाला बॉन्ड इधर जाएगा, अल्फा हाइड्रोजन वाला सिग्मा बॉन्ड इस प्रकार से करता है। जैसे अल्फा हाइड्रोजन वाला सिग्मा बॉन्ड अगर इधर जाएगा, सो what will happen, ये वाले बॉन्ड मेरा इधर जाएगा, हमारा ये H plus ऐसा का ऐसा ही रहेगा, इधर आ जाएगा डबल बॉन्ड, इधर आ जाएगा सी एच और इधर आ जाएगा सी एच टू और इधर आ जाएगा माइनस। अब आप सोचो यहां पर क्या हुआ, यहां पर क्या हुआ बच्चों, due to hyper conjugation double bond is converting into single bond. मेरा जो डबल बॉन्ड है ये क्या होगा, कन्वर्टिंग इनटू सिंगल बॉन्ड। ये मेरा डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो रहा है। और इसमें कितने अल्फा हाइड्रोजन है, इसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन है। एक बार हाइपर कॉन्जुगेशन करने से my double is going to convert into the single, फिर दूसरी बार ये हाइपर कॉन्जुगेशन करेगा, again it will turn into the single, फिर ये हाइपर कॉन्जुगेशन करेगा, again it will turn into the single. So what the mean I just want to show here, अगर हम यहां पर अगर देखें तो मैंने आपसे क्या बोला, since compound have three double bond, अगर हमारे compound, sorry, if since compound have three alpha hydrogen, so three times single bond character will come. यहां पर क्या होगा, यहां पर तीन बार सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर आएंगे, और अगर तीन बार सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर अगर आएंगे, देयरफॉर लेंथ क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। अगर मैं इस वाले कंपाउंड का कंपैरिजन मैं इस वाले कंपाउंड के साथ करना चाहता हूं, और यहां पर अगर मेरे से अगर किसी ने कहा कि this indicated bond length is just suppose P, And this indicated bond length is just suppose Q. So what is the relation between the P and Q? अब देखना यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है। अगेन this alpha, अब इसके अंदर कितने अल्फा हाइड्रोजन है? इसमें केवल एक अल्फा हाइड्रोजन है। अगर इसमें केवल एक अल्फा हाइड्रोजन है तो that will show the hyper conjugation. As it will show the hyper conjugation, how it will show the hyper conjugation? Like that. तो जैसे ही आपने यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन अगर करा तो हाइपर कॉन्जुगेशन के बाद में इसके पास केवल एक अल्फा हाइड्रोजन है, so only one time single bond character will come. तो ऐसी परिस्थिति में यहां पर अगर आपका केवल एक बार सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर अगर आएगा तो आप खुद सोचिए यहां पर कि उसमें तीन बार सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहे हैं और इसमें एक बार सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहे हैं, यानी उसका लेंथ ज्यादा होगा और इसका लेंथ कम होगा। So what is the relation of the bond length? हमारे बॉन्ड लेंथ का जो रिलेशन आएगा वो आएगा P is higher than Q according to what? Hyper conjugation. बच्चों हम लोग यहाँ पर बॉन्ड लेंथ के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जो बॉन्ड लेंथ जो अफेक्ट होता है ना, it basically affects from the resonance as well as the hyper conjugation. हम लोगों ने यहाँ पर जैसे ये वाला क्वेश्चन है तो मैंने आप लोगों को इस वाले क्वेश्चन के अंदर समझाया था कि आज अगर हम अगर बात करते हैं इस कंपाउंड में तीन अल्फा हाइड्रोजन है। Since my molecule is having the three alpha hydrogen, so my molecule will show the hyperconjugation. As it will show the hyperconjugation, then due to the hyperconjugation, my double bond will turn into the single bond. And since it is having three alpha hydrogen, so three times single bond character will come. अब अगर हम इस वाले मॉलिक्यूल की बात करें, इसके अंदर एक ही अल्फा हाइड्रोजन है तो डबल बॉन्ड एक बार सिंगल में कन्वर्ट होगा, और अगर ये एक बार सिंगल में कन्वर्ट होगा तो सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर कम होंगे, और अगर सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर अगर कम होंगे तो बॉन्ड लेंथ जो रहेगा वह थोड़ा सा कम होगा, और उसमें जितने ज्यादा सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर आएंगे उसमें उतना ज्यादा बॉन्ड होगा। तो कंक्लूजन क्या निकलता है कि जिस भी मॉलिक्यूल में जितने ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन होते हैं उस वाले मॉलिक्यूल में डबल बॉन्ड के सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट होने के चांसेस उतने ही ज्यादा होते हैं, और जिसमें डबल के सिंगल बॉन्ड बनने के चांसेस जितने ज्यादा होंगे वहां पर उतना ही बॉन्ड लेंथ इंक्रीज होगा। तो अगर हम इस वाले मॉलिक्यूल की बात करें, आज आपको क्वेश्चन दिया है which of the following molecule has highest sorry longest carbon double bond carbon bond length. किसमें कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन वाले की बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा है? मतलब हम किसकी बात करना चाह रहे हैं? हम बात करना चाह रहे हैं इस वाले की। हम किसकी बात करना चाह रहे हैं? हम इसकी बात करना चाहते हैं, हम इसकी बात करना चाह रहे हैं और हम इसकी बात करना चाह रहे हैं। तो आज अगर अपन बॉन्ड लेंथ की बात करें, अब पहले अपन इस वाले को डिस्कस करते हैं। यहां पर कोई रेजोनेंस होगा क्या?
नहीं होगा। अगर यहाँ पर रेजोनेंस नहीं होगा तो it will be the double bond as usual, या रेजोनेंस भी नहीं होगा और हाइपर कॉन्जुगेशन भी नहीं होगा। तो अगर दोनों ही चीजें नहीं होगी तो नथिंग will happen here. अगर अपन इस वाले मॉलिक्यूल को अगर देखें तो यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन कितने, यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन तीन है। अगर तीन अल्फा हाइड्रोजन है तो यहाँ पर क्या होगा, three times single bond character will come. यहाँ पर आपके तीन बार जो रहेगा वो सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर आएँगे। तो ऐसी परिस्थिति में अगर यहाँ पर तीन बार अगर सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर अगर आएँगे, यहाँ पर अगर अपन इस मॉलिक्यूल को अगर देखें तो हमारे इस वाले मॉलिक्यूल में अल्फा हाइड्रोजन जीरो है। अल्फा हाइड्रोजन अगर जीरो है तो no hyper conjugation, no hyper conjugation. तो ऐसी परिस्थिति में यहाँ पर क्या होगा, विल ऑलवेज डबल बॉन्ड, तो ये मेरा डबल बॉन्ड ही कहलाएगा। और इसमें अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, इसमें अल्फा हाइड्रोजन छह हैं। छह अल्फा हाइड्रोजन होने के कारण यहाँ पर क्या होगा, सिक्स टाइम्स यहाँ पर सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर आएँगे। तो आज अगर आपसे वो ये पूछना चाहता है कि बच्चों यहाँ पर अगर हमसे ये पूछा जाए कि किसमें बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी, जिसमें सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा होंगे। सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा किसमें, सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर आपके डी वाले में ज्यादा है, six time single bond character आ रहे हैं, इसकी बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा होगी। और अगर आपसे कोई पूछे सबसे कम बॉन्ड लेंथ किसकी होगी, इसकी। अब तुम बोलोगे सर इसकी क्यों, इसकी क्यों नहीं हुई, ये भी तो डबल बॉन्ड है, ये भी तो डबल बॉन्ड है। लेकिन आप सोचो इस डबल बॉन्ड के पड़ोस में ये वाला कार्बन sp3 hybridised है, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसके बाद में ये वाला आपका sp2 hybridised है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो अट्रैक्शन फोर्सेस ज्यादा यहाँ पर है, तो इसका बॉन्ड लेंथ का वैल्यू कम होगा, इसका बॉन्ड लेंथ का वैल्यू कंपेरेटिवली ज्यादा होगा। आज अगर आप बॉन्ड लेंथ की अगर बात करोगे तो what is the order of the bond length, तो फाइनली अगर हम ऑर्डर की बात करें, डी वाले का बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा होगा, डी वाले के बाद में बी वाले का होगा, बी वाले के बाद में अगर अपन देखें तो सी वाले का होगा, और सी वाले के बाद में अगर अपन देखें ए वाले का होगा। That is the order of the bond length of these species. तो हमने कैसे आंसर निकाला, मतलब वही वाली बात है ना, आपको रेजोनेंस देखना है, आपको हाइपर कॉन्जुगेशन देखना है, और according to them simply you have to give the answer कि रेजोनेंस और हाइपर कॉन्जुगेशन के कारण क्या इंपैक्ट क्रिएट हो रहे हैं। बस आपको इतना सा देखना है और आपको अपने आंसर को जस्टिफाई करना है। जैसे अगर अपन यहाँ पर अगले वाले क्वेश्चन को देखते हैं, ये बड़ा प्यारा सा एक क्वेश्चन है। ये मुझे एक मॉलिक्यूल दे रखा है बच्चों, इसका नाम होता है नेफ्थेलिन।
मुझे इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ कर कर दे रखी है। This is the resonating structure of the naphthalene. अब एक बार सुनिएगा, these are the canonical structure of resonance, uh, naphthalene और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऑफ नेफ्थेलिन, दोनों बात सही है। Examine then and find correct statement among the followings. ये कुछ स्टेटमेंट कहना चाह रहा है और आपसे बोल रहा है कि इनको आपको एग्जामिन करना है और एग्जामिन करने के बाद करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। जैसे पहला, all CC bond are of same length. सारे के सारे सीसी बॉन्ड लेंथ की जो है, सारे के सारे कार्बन कार्बन के बीच की जो बॉन्ड है उनकी लेंथ सेम है। अब अपन देखते हैं, एक बार आप C1 C2 के बीच की बात करते हैं। C1 C2 के बीच में यहाँ पे डबल बॉन्ड है, C1 C2 के बीच में यहाँ पर सिंगल बॉन्ड है और C1 C2 के बीच में डबल बॉन्ड है। मतलब अगर हम यहाँ पर अगर देखें तो C1 C2 के बीच में अगर अपन देखें तो दो बार तो आपके डबल बॉन्ड के कैरेक्टर आ रहे हैं और एक बार अगर अपन देखें तो एक बार आपके सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर आ रहे हैं। अगर मैं C2 C3 की अगर मैं बात करता हूं, अब अगर अपन C2 C3 को अगर एनालिसिस अगर करते हैं तो अब हम थोड़ा सा एक बार C2 C3 को एनालिसिस करते हैं, इसमें भी अगर सेम कैरेक्टर आ रहे होंगे तो बॉन्ड लेंथ सेम होने के चांसेस हैं। C2 C3 के बीच में सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड और फिर सिंगल बॉन्ड, मतलब C2 C3 में टू टाइम्स तो आपका सिंगल बॉन्ड का कैरेक्टर है and one times double bond character है। बच्चों मैं आपसे एक बार एक ये चीज पूछना चाह रहा हूं, इधर C1 C2 के बीच में डबल बॉन्ड के कैरेक्टर ज्यादा है और C2 C3 में सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर ज्यादा है, तो आपको लगता है कि C1 C2 के बीच की बॉन्ड और C2 C3 के बीच की बॉन्ड सेम रहेगी? इम्पॉसिबल है। जहां पर सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर ज्यादा होंगे उसकी लेंथ ज्यादा होगी, जहां पर डबल बॉन्ड के कैरेक्टर ज्यादा होंगे उसकी लेंथ कम होगी। तो आज आप सोचो कि मेरे C1 C2 के बीच में जब डबल बॉन्ड के कैरेक्टरिस्टिक्स अगर ज्यादा हैं, ऐसे केस में लेंथ का वैल्यू डाउन होगा, और जब C2 C3 के बीच में अगर सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर अगर ज्यादा है तो लेंथ का वैल्यू इंक्रीज होगा। यानी कंक्लूजन क्या निकलता है बच्चों, कंक्लूजन यहां पर अगर हम देखें तो कंक्लूजन क्या निकलता है, यहां पर जो C1 C2 के बीच का जो बॉन्ड है और C2 और C3 के बीच का जो बॉन्ड है, किसमें सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा है? C2 C3 में। तो जिसमें सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर ज्यादा होंगे उसका लेंथ ज्यादा होगा और जिसमें सिंगल बॉन्ड के कैरेक्टर कम होंगे उसका लेंथ कम होगा। यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर ये मेरा OrderofBondLength को रिप्रेजेंट करेगा, it will show the OrderofBondLength here.
तो उसने बोला कि find out the correct statement among the following, और मुझे पहला स्टेटमेंट दे रखा है all CC bond are have, are of same length. तो भाई सारे के सारे सीसी बॉन्ड लेंथ तो एक, सारे के सारे कार्बन कार्बन के बीच के बॉन्ड एक लेंथ के तो नहीं है ना, तो पहला स्टेटमेंट तो इनकरेक्ट हो गया। दूसरा, C one C two bond is shorter than C two C three. ये कह रहा है सी वन और सी टू का जो बॉन्ड है वो सी टू और सी थ्री से छोटा है, तो ये तो हमने कंक्लूजन निकाला भी है कि सी वन सी टू छोटा है, सी टू सी थ्री बड़ा है, क्योंकि सी वन सी टू में ज्यादा डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहे हैं, सी टू सी थ्री में ज्यादा सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहे हैं। मतलब ये वाला स्टेटमेंट मुझे सही लगता है। C two C three bond is longer than C two, sorry, C one C two bond is longer than C two C three. ये कह रहा है सी वन सी टू लॉन्गर है सी टू सी थ्री से, सी वन सी टू लॉन्गर थोड़ी ना है, सी वन सी टू शॉर्टर है अकॉर्डिंग टू द कंसेप्ट। तो ये वाला स्टेटमेंट भी गलत हो गया और नन तो हमारा हो ही नहीं सकता। व्हाट इज आवर आंसर? हमारा आंसर आएगा second statement is the correct, और वो हमने जो जस्टिफाई करा वो हमने इस बिहाफ पर करा। तो मैंने एक प्रॉपर एग्जाम्पल्स के थ्रू, प्रॉपर इलिस्ट्रेशंस के थ्रू मैंने आपको चीजों को समझाने की कोशिश करी और मैंने आपको बताया कि हमें हमारे आंसर को कैसे जस्टिफाई करना है। आपका तो मॉलिक्यूल अगर रेजोनेंस करता है, आपका मॉलिक्यूल अगर हाइपर कॉन्जुगेशन अगर करता है, तो आपको बस इतना सा देखना है कि if my molecule is showing the resonance, if my molecule is showing the hyper conjugation, then due to the resonance और due to the hyper conjugation what is the changes is basically there. जो चेंजेस अगर हो रहे होंगे, बस आपको उन चेंजेस को यहाँ पर पॉइंट आउट करते हुए अपने आंसर को जस्टिफाई करना है। जैसे ही आप अपने आंसर को जस्टिफाई करोगे, आप आराम से बॉन्ड लेंथ में कंपेयर कर सकते हो। लेकिन ऐसा यूनिक स्टेटमेंट निकालना कि हमारा रेजोनेंस बॉन्ड लेंथ को इंक्रीज करेगा, रेजोनेंस बॉन्ड लेंथ को डिक्रीज करेगा, ऐसा यूनिक स्टेटमेंट निकालना थोड़ा सा गलत हो सकता है, इसलिए आपको चीजों को परिस्थितियों के हिसाब से करना है। तो this is the topic which is basically known as the bond length.